Hello everyone, welcome to the channel Failure to Success. So IBPS PO का प्री का स्कोर कार्ड आ चुका है और मैं अपना स्कोर शेयर कर रही हूँ। मुझे इंग्लिश में अपना स्कोर देख के काफ़ी शौक लगा है और इतने कम स्कोर मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इंग्लिश में इतना कम स्कोर हो जाएगा। मेरे सेवन क्वेश्चंस अराउंड रॉन्ग हुए हैं क्योंकि मेरे जो अटेम्प्ट थे वो ट्वेंटी थ्री थे। इसका मतलब सेवन क्वेश्चंस रॉन्ग होंगे तो fourteen point two five score आएगा। तो इतने ज़्यादा क्वेश्चंस रॉन्ग हुए हैं और मैंने अटेम्प्ट ट्वेंटी थ्री ही किए थे। मैंने कोई गेस वर्क बहुत ज़्यादा नहीं किया था। हाँ, एक दो वोकैब वाले क्वेश्चंस थे जिसमें थोड़ा सा शायद हो सकता था कि गलत हो जाएं, तो मैं सोच रही थी तब भी मेरा नाइनटीन ट्वेंटी के राउंड स्कोर आ जाएगा, एक दो क्वेश्चंस गलत होंगे। बट यहाँ पे सेवन क्वेश्चंस रॉन्ग हुए हैं तो अब मुझे बहुत ज़्यादा चिंता हो रही है मेंस की कि जब यहाँ पे प्री में ये हाल है तो मेंस का कैसे क्लियर करेंगे, मतलब स्कोर कैसे ज़्यादा इंक्रीज़ होगा। वहाँ पे तो और टफ इंग्लिश आती है। ठीक है, थोड़ा रीडिंग वीडिंग पे फोकस करते हैं और बाकी देखते हैं नेक्स्ट क्वांट में कितना आया है। तो क्वांट में मेरे जो अटेम्प्ट्स थे वो थे ट्वेंटी थ्री और यहाँ पे स्कोर मेरा ट्वेंटी फोर आया है। इसका मतलब है एक नंबर यहाँ पे बढ़ा है नॉर्मलाइजेशन में, ठीक है। और इसके बाद रीजनिंग में जो मेरे अटेम्प्ट्स थे वो थे ट्वेंटी सेवन और यहाँ पे स्कोर मेरा thirty one point seven five आया है। इसका मतलब four point seven five marks बढ़े हैं। तो एक नंबर बढ़ा है क्वांट में और चार दशमलव सात पाँच नंबर बढ़े हैं रीजनिंग में। Total five point seven five score मेरा यहाँ से इंक्रीज़ हुआ है, जिसकी वजह से जो मेरे अटेम्प्ट थे वो सेवेंटी थ्री होने के बावजूद मेरा स्कोर सेवेंटी है, क्योंकि इंग्लिश में तो इतने गलत हुए हैं, पर इन दोनों में नॉर्मलाइजेशन होकर इंक्रीज़ हुआ है स्कोर। तो टोटल मेरा सेवेंटी स्कोर है। बट इससे आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे इंग्लिश में इतना कम स्कोर होने के बावजूद क्वांट और रीजनिंग से थोड़ा ठीक स्कोर होने की वजह से सेवेंटी स्कोर हो गया है। तो अगर आपको क्लर्क का प्रीलिम्स क्लियर करना है तो आपको अगर ट्वेंटी से ट्वेंटी थ्री के राउंड आप स्कोर कर लोगे इंग्लिश में, बाकी क्वांट और रीजनिंग में आप अच्छा स्कोर कर लो थर्टी प्लस सब में, तो आप नाइन्टी के राउंड स्कोर कर सकते हो। जैसे IBPS clerk में था तो मेरे ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री नंबर थे इंग्लिश में, वहाँ पे मैंने शायद ट्वेंटी टू स्कोर ट्वेंटी टू या ट्वेंटी वन अटेम्प्ट किया था और उससे एक नंबर मेरा वहाँ पे इंक्रीज़ हुआ था, मतलब एक भी क्वेश्चन मैंने गलत नहीं किए थे, तो वहाँ पे नाइन्टी पॉइंट फाइव स्कोर आया था। यहाँ पे एक्यूरेसी शायद बिगड़ गई और तब भी मेरा काफ़ी अच्छा स्कोर रहा है वैसे, लेकिन नॉर्मलाइजेशन क्वांट रीजनिंग में हुआ है, उसकी वजह से मार्क्स थोड़ा ज़्यादा हो गए हैं। अदरवाइज़ इंग्लिश में इतने गलत होने के बाद काफ़ी कम स्कोर आने वाला था। तो आपका कितना स्कोर रहा है इसमें और बताइएगा। बाकी इंग्लिश का स्पेशली, क्योंकि इंग्लिश मेरा मतलब मैं इतना अच्छा कर रही हूँ, मतलब मेंस में भी मेरे अट्ठारह नंबर अराउंड आ रहे हैं, कभी कभी होता है हाँ कम रह जाते हैं, बट अराउंड एटीन मार्क्स कई सारे मॉक में रहे हैं। बट एग्ज़ाम्स में पता नहीं कैसे ख़राब हो जाता है, समझ में नहीं आ रहा है। बट थोड़ा रीडिंग वीडिंग पे फोकस करेंगे। आ, बाकी कोशिश रहेगी कि मैं अटेम्प्ट में कोई गलती ना करूँ, मतलब बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस गेस वर्क ना करूँ, एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट करने की कोशिश करूँ। ठीक है, फिर आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और अपना स्कोर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.